गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब स्वस्थ होंगे, अपने घरों में होंगे और अपनी स्टडी को कंटिन्यू कर रहे होंगे। मैं आपकी टीचर मिसेस रेनू आपका welcome करती हूँ आज फिर से क्लास थर्ड में सब्जेक्ट इंग्लिश ग्रामर के साथ। आज हमारा टॉपिक है बेटा the sentence. The sentence. बेटा सेंटेंस क्या होता है? सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए कि सेंटेंस को हम हिंदी में बोलते क्या हैं। सेंटेंस को हम हिंदी में बोलते हैं वाक्य। क्या बोलते हैं बेटा? वाक्य। आप जब मैं प्रोनाउंसिएशन कर रही हूँ तो आप, अ, वीडियो को पॉज करके और प्रोनाउंसिएशन करके देखिए, और जो लिखा गया है मटेरियल दिखाया जा रहा है आपको, आप उसे एक बार पढ़ के देखिए। ठीक है बेटा, जब तक आप उसे खुद नहीं पढ़ेंगे तब तक आपको वो चीज़ समझ में नहीं आ पाएगी। हमारा टॉपिक है the sentence. Sentence को हम हिंदी में बोलते हैं वाक्य। ठीक है, तो हमें पहले उसकी डेफिनेशन पता होनी चाहिए, तभी तो पता चलेगा ना। अब जैसे आप एग्जाम्पल लो कि आप कोई भी सेंटेंस बोल रहे हो, कुछ भी आप बात करते हो, ठीक है, अगर आपको अपने फ्रेंड से बुक मांगनी है या अपने भाई से बुक मांगनी है तो आप क्या बोलते हो? भैया मुझे बुक दे दीजिए या भैया मुझे किताब दे दीजिए, ऐसे ही बोलते हैं ना, या please give me my book या गिव मी बुक। ठीक है, तो कुछ भी, अ, ऐसे आप सेंटेंस बोलते हैं। ठीक है, तो आप जो सेंटेंस बोल रहे हैं, ठीक है, वो एक क्रमबद्ध तरीके से बोल रहे हैं। ठीक है, ऐसे तो नहीं बोलते कि भैया बुक तुम्हारी, कुछ ऐसे, ठीक है, पजल तो नहीं करते, मतलब जो आप बोल रहे हो वो कंप्लीट समझ में आता है कि हाँ ये क्या बोला जा रहा है। तो उसी तरीके से जो वाक्य होते हैं, ठीक है, जो सेंटेंस होते हैं, उसकी डेफिनेशन भी इसी तरीके से बनती है। डेफिनेशन देखेंगे हम सबसे पहले, a group of words that makes complete sense is called a sentence. ठीक है, डेफिनेशन अब इसे ध्यान से सुनिए क्या है। अ ग्रुप, ग्रुप मीन्स क्या होता है? देखो इसके ऊपर मीनिंग लिखा हुआ है इसका, समूह। ठीक है, ग्रुप का मीन्स क्या हो गया? समूह। ऑफ का, वर्ड्स शब्दों, शब्दों का वह समूह या शब्दों का एक समूह, दैट जो मेक्स बनाता है, कंप्लीट पूरा या पूरी, सेंस अर्थ, is called a sentence, वही एक वाक्य कहलाता है। अब इसको हम अरेंज करेंगे, अ ग्रुप ऑफ वर्ड, शब्दों का वह समूह जो पूरा अर्थ बनाता है उसे हम सेंटेंस कहते हैं। ठीक है, अब आप कहोगे मैडम डेफिनेशन तो होगी लेकिन हमें समझ में नहीं आया। अब आपको समझाने के लिए मैंने यहाँ पे एग्जाम्पल ले रखा है। सी एग्जाम्पल हमने क्या लिया है कि वरुण, ठीक है, किसी बच्चे का नाम हो सकता है, वरुण इज़ ठीक है प्लेइंग फुटबॉल अब इसमें क्या दिखा रहा है कि वरुण वरुण क्या कर रहा है? Varun is playing football Varun क्या कर रहा है? प्लेइंग कर रहा है। Is playing is playing का मतलब होता है कि खेल रहा है। क्या खेल रहा है वो? फुटबॉल खेल रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि वरुण फुटबॉल खेल रहा है। तो हमें समझ में आ रहा है कि वो क्या काम कर रहा है? कौन कर रहा है? वरुण कर रहा है। क्या काम कर रहा है? खेल रहा है। क्या खेल रहा है? फुटबॉल खेल रहा है। समझ में आया ना बेटा? अब जैसे हमने एक और एग्जांपल ले रखा है यहाँ पे, अर्पिता गोज टू मार्केट ठीक है? अर्पिता मार्केट बाज़ार जाती है, ठीक है? ये भी हमें समझ में आ रहा है कि हाँ ठीक है, अर्पिता मार्केट जाती है। अब हम नेक्स्ट एग्जांपल लेंगे। ये देखिए sweet apple tree on the अब ये क्या सेंस बनी कि sweet apple tree on the कुछ समझ ही नहीं आ रहा कि क्या हो गया ये। स्वीट मतलब मीठा एप्पल मीन्स सेब ट्री मीन्स पेड़ ऑन the ऊपर। क्या कुछ बना ये? नहीं बन रहा। तो ये इनकम्प्लीट सेंस दिखा रहा है। It it means ये है कि ये सेंटेंस नहीं है। ये सेंटेंस है क्योंकि इनकी कंप्लीट सेंस बन रही है और इसकी इनकम्प्लीट सेंस बन रही है, इसलिए ये सेंटेंस नहीं है और ये सेंटेंस है। ठीक है बेटा? अब एग्ज़ाम्पल के हिसाब से आपको समझ में आ गया, लेकिन इनके कुछ फैक्ट्स होते हैं। अब अगर आप ये जो फैक्ट्स दिए हुए हैं यहाँ पे, इनके कुछ फैक्ट्स होते हैं सेंटेंस के। अब अगर सेंटेंस के फैक्ट्स बता देती हूँ मैं आपको, फिर आपको ये और अच्छे से समझ में आ जाएगा। ठीक है? तो इसके दो फैक्ट होते हैं और दो के आगे पार्ट है, मैं आपको अच्छे से ब्रॉडली एक्सप्लेन करके बताती हूँ। ठीक है? देखेंगे यहाँ पे some facts about a sentence ठीक है? सेंटेंस के कुछ फैक्ट होते हैं जो हम जानेंगे। फ़र्स्ट फैक्ट है कि a sentence always starts with capital letter जो सेंटेंस होता है, जो वाक्य होता है, वो हमेशा ऑलवेज मीन्स हमेशा स्टार्ट मीन्स शुरू होता है। ठीक है? कैपिटल मतलब क्या होता है? कैपिटल मीन्स बड़े और लेटर मीन्स अक्षर। तो जो सेंटेंस होता है, वो हमेशा जो उसका फ़र्स्ट लेटर होता है, वो हमेशा कैपिटल होता है। फॉर एग्ज़ाम्पल के लिए मैंने यहाँ पे दे रखा है माई नेम इज़ रेनू ठीक है? मेरा नाम रेनू है। तो जो माई कौन सा वर्ड है इसका फ़र्स्ट एम है ना? तो एम मैंने देखो बड़ा बनाया हुआ है कैपिटल बनाया हुआ है। तो देखो माई नेम इज़ रेनू तो इसका मतलब ये चीज़ क्या होनी चाहिए यहाँ पे? यहाँ पे मैं आपको ये करके दिखा देती हूँ अंडरलाइन कि ये जो एम है या जो भी आपका फ़र्स्ट लेटर होता है, वो आपका कैपिटल होना चाहिए। अंडरस्टूड है बेटा? ठीक है? नेक्स्ट है, और आप इस जो वीडियो दिखाई जा रही है, इस मटेरियल को आप अपनी नोटबुक में उतारेंगे। ठीक है? उतारने से आप अच्छे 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 हैंडराइटिंग में करेंगे, उतारेंगे तो आपको अच्छे से समझ भी आएगी। ठीक है? कि आपने क्या लिखा गया। और हो सके तो आप इसके ना फाइव फाइव एग्ज़ाम्पल लिख लेना दोनों के।
नेक्स्ट फैक्ट है अ सेंटेंस एंड्स विद एक सेंटेंस जो होता है वो खत्म कहाँ होता है? विद ए फुल स्टॉप या तो उसके एंड में फुल स्टॉप आएगा, जैसे ये सेंटेंस था मेरा, ठीक है? यहाँ पे कैपिटल लेटर मैंने यूज़ किया हुआ है तो यहाँ पे लास्ट में देखो क्या है फुल स्टॉप लगाया ना मैंने इस तरीके से, ठीक है? यहाँ भी देखो, ये कंप्लीट थे तो कंप्लीट सेंस थी इनकी, इसका मतलब ये सेंटेंस तो यहाँ पे देखो फुल स्टॉप लगे हुए हैं, ठीक है? लेकिन ये कंप्लीट सेंस नहीं बन रही है तो इसका मतलब ये सेंटेंस नहीं है तो यहाँ पे हमारे फुल स्टॉप भी नहीं आया, ना ही कोई क्वेश्चन मार्क आया, ना ही कोई एक्सक्लेमेशन मार्क आया, कोई भी निशान नहीं आया, ठीक है? तो सेंटेंस की सबसे बड़ी पहचान ये होती है कि उसके या तो लास्ट में फुल स्टॉप आएगा, या क्वेश्चन मार्क आता है, या एक्सक्लेमेशन मार्क आता है इस तरीके से, ठीक है? ये तीन निशान हो गए। अब हम इन तीनों निशानों के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है? और ये कहाँ आते हैं ये भी जानेंगे, ठीक है? तो यहाँ पे आइए, ये फ्लो चार्ट मैंने आपके लिए बनाया हुआ है। सबसे पहले है फुल स्टॉप, ठीक है? फुल स्टॉप का ये निशान होता है, डॉट होता है ये, ठीक है? वीडियो क्लियर दिख रही है ना बेटा आपको? सेज और डिक्लेयर समथिंग, ये फुल स्टॉप कहाँ आता है? जहाँ जिस सेंटेंस में कुछ कहा जाता है या कुछ डिक्लेयर किया जाता है कि हाँ ये चीज चाहिए, I want a cup of tea, मुझे एक चाय का कप चाहिए, तो मैंने डिक्लेयर कर दिया कि मुझे क्या चाहिए, या मैंने कुछ कहा है, क्या कहा है मैंने कि I want a cup of tea, ठीक है? तो वहाँ पे फुल स्टॉप आ गया, ठीक है? जैसे my name is Renu था, तो क्या डिक्लेयर किया ये मैंने कि मेरा नाम रेनू है, ठीक है? तो यहाँ पे मैंने डिक्लेयर कर दिया, तो यहाँ पे हमने फुल स्टॉप लगा दिया। उसके बाद है क्वेश्चन मार्क। क्वेश्चन मार्क का निशान ये होता है। क्वेश्चन मार्क का निशान कहाँ आता है? एक सेंटेंस में जहाँ पे क्वेश्चन आस्क किया जाता है, क्वेश्चन पूछा जाता है, तो वहाँ पे क्वेश्चन मार्क का निशान आता है। जैसे वेयर is my pencil, तो वहाँ पे क्वेश्चन मार्क आ जाएगा, या what is your name. उसके बाद है एक्सक्लेमेशन मार्क। एक्सक्लेमेशन मार्क क्या होता है? इस तरीके का निशान होता है, ठीक है? और या ये वहाँ यूज किया जाता है जहाँ पे सेंटेंस में या तो बहुत ज्यादा खुशी दिखाई जाती है या बहुत ज्यादा दुख दिखाया जाता है। जैसे hurray we have won the game, hurray कि हमने गेम जीत लिया है। Alas he had died, alas मुझे बहुत दुख है, अरे वो मर गया, इस तरीके से, ठीक है बेटा। तो इस तरीके से आप इस मटेरियल को अपनी नोटबुक में नोट डाउन करेंगे और अच्छे से इनके एक एक दो दो एग्जाम्पल खुद बनाकर लिख सकते हैं। ये आपकी इंग्लिश ग्रामर का फर्स्ट चैप्टर है, ठीक है। तो हम एक बार दोबारा से क्विक रिवीजन करते हैं इसकी। डेफिनेशन क्या है वाक्य की, सेंटेंस की, अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स, शब्दों का वह समूह, दैट मेक्स कंप्लीट सेंस, जो पूरा अर्थ बतलाता है वो क्या है, एक सेंटेंस कहलाता है। For example Varun is playing football, Varun football खेल रहा है, ये कंप्लीट है, ये इनकम्प्लीट सेंस है। दो फैक्ट होते हैं इसके कि एक तो कैपिटल लेटर से वो शुरू होगा और एंड होगा फुल स्टॉप से या क्वेश्चन मार्क से या एक्सक्लेमेशन मार्क से। ये मैंने आपको नीचे उसके एग्जाम्पल्स देके बताया हुआ है, डिस्क्राइब किया हुआ है। ठीक है बेटा, इसको आप अच्छे से नोट डाउन करेंगे और अपनी स्टडी को कंटिन्यू रखेंगे, बिल्कुल भी ब्रेक नहीं होना चाहिए, आपकी स्टडी का बिल्कुल लॉस नहीं होना चाहिए। हमें थैंकफुल होना चाहिए हमारी स्कूल की मैनेजमेंट टीम का, जिन्होंने हमें इतना अच्छा आइडिया देके आपकी स्टडी को कंटिन्यू रखने का सुझाव दिया है। ठीक है बेटा, ओके बेटा, अब नेक्स्ट वीडियो में हम दूसरे सब्जेक्ट के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए आप इसे रिवीजन करते रहिए और आपको जो भी होमवर्क मिल रहा है उसे पूरी निष्ठा से सुंदर सुंदर हैंड राइटिंग में नोटबुक में नोट डाउन करेंगे, लर्न करेंगे। ठीक है बेटा, भगवान आपको स्वस्थ रखे। Stay at home, stay safe and be happy. God bless you. Bye.